हेलो दोस्तों, English learning really made easy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त साजिद अली ख़ान। आज हम देखने जा रहे हैं अपना अगला टेंस जो है Past Continuous Tense। इस टेंस में दोस्तों हम देखने जा रहे हैं Past Continuous Affirmative या पॉजिटिव सेंटेंस किस तरीके से बना सकते हैं, Past Continuous Negative Sentence, Past Continuous Interrogative yes no type question को हम कैसे बना सकते हैं, Past Continuous Interrogative Sentence W H question को हम किस तरह से बना सकते हैं और Past Continuous Interrogative में Negative सेंटेंस कैसे बनता है। तो आइए देखते हैं Past Continuous Affirmative या Positive Sentence। तो दोस्तों सबसे पहले इसके स्ट्रक्चर को समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत ही सिंपल है। सब्जेक्ट के बाद हमें हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करना होता है और वर्ब को आईएनजी लगाई जाती है। यहाँ <clears throat> subject का कॉम्बिनेशन सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। वी, यू, दे के साथ और एक अनेक वचन, कोई भी अनेक वचन के साथ वर ईटिंग या वर लगाकर वर्ब को आईएनजी जोड़ा जाता है। जैसे we were eating lunch at twelve thirty P M, हम साढ़े बारह बजे लंच खा रहे थे। They were eating lunch at twelve thirty P M. और इसी तरह आई, ही, she, it और कोई सिंगुलर नाम के साथ वॉज का इस्तेमाल होता है और वर्ब को आईएनजी जोड़ी जाती है। जैसे I was eating lunch at that time. अब देखिए दोस्तों, हम कभी समय का डायरेक्ट भी एग्जांपल दे सकते हैं या हम रेफरेंस देख सकते हैं किसी पर्टिकुलर टाइम का जो इतना क्लियर ना हो। एट that time यानी उस वक्त। हम कब कहते हैं ये सेंटेंस में, जब सामने वाला हमसे कोई बात पूछ रहा है और वो टाइम उसके दिमाग में क्लियर है। तो he was eating lunch at that time, वो उस समय खाना खा रहा था। अब ये उस समय बोलने का मतलब ये है कि जो जिससे आप बात कर रहे हो उसको वो समय पता है। कभी हम ऐसे भी रेफरेंस दे सकते हैं दोस्तों, I was eating lunch when he came, ऐसा भी हम रेफरेंस दे सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पे इसे ब्रैकेट में लिख दिया ताकि आपको समझ में आए कि ज़रूरी नहीं है हर बार हमें टाइम का ही रेफरेंस देना पड़े, हम सिचुएशन का भी रेफरेंस दे सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आइए चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ, Past Continuous Negative Sentence। तो दोस्तों यहाँ सब्जेक्ट के बाद फिर से हेल्पिंग वर्ब और हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में नॉट का इस्तेमाल किया जाता है। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को आईएनजी जोड़ी जाती है। कॉम्बिनेशन वही रहेगा दोस्तों, वी, यू, दे और अनेक वचन के साथ वर not और आई, ही, she, it और सिंगुलर नाम के साथ वॉज not का इस्तेमाल होगा और सेंटेंस को हम कंप्लीट कर लेंगे। जैसे we were not eating lunch at twelve thirty P M, हम साढ़े बारह बजे लंच नहीं खा रहे थे। I was not eating lunch when you arrived. यहाँ मैंने फिर समय का इस्तेमाल नहीं किया है बल्कि दूसरी सिचुएशन को बतलाया हूँ। जैसे मैं लंच नहीं खा रहा था जब आप आए।
तो इसी तरह he was, she was and Sara was लेकर हम सेंटेंस को कंप्लीट कर सकते हैं। आइए चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ। अगला एग्जाम्पल है past continuous interrogative sentence yes no type. दोस्तों यस नो टाइप का मतलब होता है ऐसा क्वेश्चन जिसका आंसर हम यस या नो में दे सकते हैं। स्ट्रक्चर बहुत आसान है। सबसे पहले वॉज या वर, क्योंकि ये दो हेल्पिंग वर्ब है, अकॉर्डिंग टू the subject उनका इस्तेमाल होगा। उसके बाद सब्जेक्ट और फिर वर्ब को आईएनजी लगाई जाएगी और एंड में क्वेश्चन मार्क दिया जाएगा। For example, we were eating lunch at twelve thirty P M. Sorry, were we eating lunch at twelve thirty P M, were you eating lunch at twelve thirty P M, were they eating lunch. इसका मतलब होता है दोस्तों, क्या हम साढ़े बारह बजे खाना खा रहे थे? क्या तुम साढ़े बारह बजे खाना खा रहे थे? क्या वो, एक से ज़्यादा के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, क्या वो साढ़े बारह बजे खाना खा रहे थे? क्या नवीद और जावेद साढ़े बारह बजे खाना खा रहे थे? इस तरह से हम क्वेश्चन बना सकते हैं। इसके बाद का कॉम्बिनेशन है दोस्तों, was he eating lunch when they came. क्या वो लंच खा रहा था जब वो आए? क्या सॉरी क्या मैं लंच खा रहा था जब वो आए? Was he eating lunch when they came. क्या वो लंच खा रहा था? ये वो सिंगुलर के लिए है और दे प्लूरल के लिए है। When they came. Was she eating lunch when they came and was Sara eating lunch when they came. When they came मतलब जब वो लोग आए, क्या हम लंच खा रहे थे? आइए चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ। <clears throat> हमारा अगला एग्जाम्पल है past continuous interrogative negative sentence, यानी ये क्वेश्चन में ही Negative दिया जाता है। हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट और उसके बाद नॉट और फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को आईएनजी जोड़ी जाती है और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। देखिए दोस्तों, एग्जाम्पल को समझने की कोशिश कीजिए। Were we not eating lunch at the time. यहाँ पर दोस्तों जब हम नॉट का इस्तेमाल करते हैं तो बोलते समय भी स्ट्रेस यानी कि जोर दे के बोलना है और ये थोड़ा सा गुस्से वाला सेंटेंस दिखाई देता है ताकि आपकी बात सामने वाले को यकीन आ जाए। क्या हम साढ़े बारह बजे लंच नहीं खा रहे थे? हो सकता है कोई दूसरा बंदा आपकी बात पर यकीन नहीं कर रहा है, ट्रस्ट नहीं कर रहा है, तो आपको गुस्सा आ रहा है और आप इस तरीके से बोल रहे हो, were you not eating lunch at twelve thirty P M. क्या तुम साढ़े बारह बजे लंच नहीं खा रहे थे? Were they not eating lunch at twelve thirty P M. क्या वो साढ़े बारह बजे लंच नहीं खा रहे थे? क्या नवीद और जावेद साढ़े बारह बजे लंच नहीं खा रहे थे? इसका मतलब है आपको पता है वो खा रहे थे, लेकिन आप कंफर्म करने के लिए इस तरह के क्वेश्चन पूछते हो।
नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है दोस्तों was I not eating lunch when they arrived, क्या मैं लंच नहीं खा रहा था जब वो आए? Was he not eating lunch, क्या वो लंच नहीं खा रहा था जब वो आए? Was she not eating lunch when they came, क्या वो लंच नहीं खा रही थी जब वो आए? And was it and was Sara not eating lunch when they arrived, तो क्या सारा और वो लंच नहीं खा रहे थे जब वो आए? मुझे उम्मीद है <clears throat> आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत ही सिंपल कंस्ट्रक्शन है। आइए देखते हैं अगले एग्जाम्पल को। नेक्स्ट एग्जाम्पल है Past Continuous Interrogative Sentence type 2, जो है डब्ल्यू एच। डब्ल्यू एच का मतलब वो क्वेश्चन दोस्तों जिनको हम यस या नो में आंसर नहीं कर सकते, जहां हमें डिटेल बतलाना ज़रूरी होता है। डब्ल्यू एच का मतलब सिर्फ ये नहीं कि वो सेंटेंस डब्ल्यू एच से शुरू होता है, अक्सर लोग यही समझते हैं, लेकिन ये गलत है। डब्ल्यू एच तो फिर हाउ भी डब्ल्यू एच होता है, हालांकि वो डब्ल्यू एच से शुरू नहीं होता है, लेकिन मेन क्राइटेरिया है डब्ल्यू एच पहचानने का, अगर वो सेंटेंस आप यस या नो में आंसर नहीं कर सकते हो तभी वो डब्ल्यू एच होगा। अगर कोई सेंटेंस को यस या नो में हम आंसर कर सकते हैं तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन नहीं होगा। देखिए पहला वर्ड है हमारा व्हाट, जो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। What were you doing by now in your project, अब तक तुम अपने प्रोजेक्ट में क्या कर रहे थे। What was he not doing regularly, वो रेगुलरली क्या नहीं कर रहा था। इस तरह से हम क्वेश्चन पूछते हैं। Then which, जो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। Which books were you reading till now, अब तक तुम कौन कौन सी किताबें पढ़ रहे थे। Which cars were they using by now, कौन कौन सी कारें वो अब तक इस्तेमाल कर रहे थे। आइए अगले एग्जाम्पल की तरफ। हमारा अगला वर्ड है दोस्तों हु। अब ये हु, हु जो वर्ड है दोस्तों, तो हु में <clears throat> हम देखते हैं ये किसी व्यक्ति या कोई, अ, तो पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे who were you talking with, आप किन से बातें कर रहे थे। Who was he helping to, वो किसकी मदद कर रहा था। Who were they going with, वो किन के साथ जा रहे थे। तो देखिए दोस्तों ये who same word है लेकिन उसके मीनिंग बार-बार बदल रहे हैं अकॉर्डिंग टू the subject. तो इंग्लिश में आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि एक वर्ड के कई मायने हो सकते हैं, कई अर्थ हो सकते हैं, कई मीनिंग हो सकते हैं, और वो डिपेंड करता है वो वर्ड किस सिचुएशन में इस्तेमाल किया जा रहा है। वर अपना नेक्स्ट वर्ड है जिसके मायने है कोई प्लेस के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं, जिसके मायने होते हैं कहाँ। Where were you working before, आप पहले कहाँ काम कर रहे थे। Where were they going in the morning, वो मॉर्निंग में कहाँ जा रहे थे। Where was he learning that much, sorry earning that much money, वो इतना सारा पैसा कहाँ कमा रहा था।
ओके, अपना अगला वर्ड है दोस्तों वाई, और ये बहुत ही कॉमन है, ये रीज़न के लिए इस्तेमाल होता है, किसी कारण या कोई वजह पूछने के लिए इस्तेमाल होता है। Why were you cooking late, आप लेट क्यों पका रहे थे। Why was he remaining absent for so many days, वो इतने दिनों से एब्सेंट क्यों रह रहा था। Why were you not taking study seriously, आप स्टडी को सीरियसली क्यों नहीं ले रहे थे। इस तरह के सेंटेंस हम बना सकते हैं दोस्तों। अपना अगला वर्ड डब्ल्यू एच वर्ड है व्हेन, जो समय के लिए इस्तेमाल होता है, for time. When were you when were you getting free that day, उस दिन आप कब फ्री हो रहे थे। When were you working on that project, आप उस प्रोजेक्ट पे कब काम कर रहे थे। When were we meeting there, हम वहाँ कब मिल रहे थे। तो ये सब कब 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 के लिए हम व्हेन का इस्तेमाल करते हैं। हमारा नेक्स्ट डब्ल्यू एच वर्ड है दोस्तों हाउ, ये किसी मेथड या प्रोसेस के लिए इस्तेमाल होता है। How were you completing that much syllabus in such a short time, यहाँ आपका मेथड जानना चाह रहा है सामने वाला जो पूछ रहा है आपसे कि आप इतना बड़ा सिलेबस उतने कम समय में कैसे कंप्लीट कर रहे थे। नेक्स्ट है how were you doing that project so far, आप वो प्रोजेक्ट अब तक कैसे कर रहे थे, यानी कि इतना डिफ़िकल्ट प्रोजेक्ट कई लोगों ने हो सकता है उसे छोड़ दिया, क्विट कर दिया, लेकिन आप अब भी कर रहे थे। Okay, how was he teaching so deeply and interestingly, वो इतने डीपली और इंटरेस्टिंगली कैसे पढ़ा रहा था। हमारा नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों हुज, जो किसी के पोजीशन या <clears throat> असासा या मिल्कियत की बात करता है, किसी की ओनरशिप की बात करता है, मालकी हक को दिखाता है। First example is whose bungalow were you going to purchase, आप किसका बंगला खरीदने जा रहे थे। Whose cars were you driving so far, आप अब तक किन की कारें चला रहे थे। Whose children were you teaching English language, आप किन के बच्चों को इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ा रहे थे। और हमारा लास्ट वर्ड है दोस्तों होम, ये इस्तेमाल होता है लोगों के लिए। Whom were you discussing your problems with, आप किन के साथ अपने प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे थे। Whom was he going for advice, वो एडवाइस के लिए किसके पास जा रहा था। Whom were they meeting in afternoon, वो आफ्टरनून में किससे मिल रहे थे। तो with this we came to the end of this chapter दोस्तों। और अब हम देखेंगे यहाँ पर कंक्लूड करने से पहले सिर्फ स्ट्रक्चर को एक बार रिवाइज कर लेंगे। कोई भी क्वेश्चन बनाते टाइम अगर हम वो <clears throat> इंटरोगेटिव बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब को पहले ले लेंगे और उसके बाद सब्जेक्ट, और अगर वो Negative वाला है तो उसको नॉट लगाएंगे, अगर Negative वाला नहीं है तो विदाउट not के भी हम क्वेश्चन बना सकते हैं। सिर्फ स्ट्रक्चर को याद रखिए दोस्तों, बहुत ही आसान है। Negative, नॉर्मल Negative में सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट का इस्तेमाल होता है और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है।
और Affirmative या पॉजिटिव सेंटेंस में Negative का इस्तेमाल नहीं होता है, इसीलिए उसको पॉजिटिव सेंटेंस कहा जाता है। वीडियो को बार बार देखिए जब तक आपके कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो। और अगर किसी किस्म का कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए ताकि मैं उसको मेरे नेक्स्ट वीडियो में और इम्प्रूव कर पाऊँ। और दोस्तों <clears throat> अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो ज़रूर इसको शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मैं हर दिन कोशिश कर रहा हूँ एक वीडियो डालने की और करता रहूँगा इफ़ गॉड विल्स। और मैं चाहता हूँ कि मैं अगले टॉपिक्स जिनके लिए मैं शेड्यूल बना रहा हूँ उसमें अगर आपका भी ओपिनियन आता है तो that will be highly appreciable. उम्मीद है कि आपको मेरी बातें समझ रही हैं और उम्मीद करता हूँ कि आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए bye bye, take care and God bless you all.